जीपरी, रहस्य मैं टैक्सी की कहानी. यह उस रात की बात है जब मैं देर रात तक अपने दोस्त के साथ काम करता रहा. रात के करीब दो बजे, मैं अपने आफिस से निकल कर घर जाने के लिए एक टैक्सी बुलाने का फैसला किया. सडकों पर सननाटा था और हवा में एक अजीब सी ठंडक थी. मैंने अपने फोन से टैक्सी बुक की और कुछ ही मिनटों में एक पीली रंग की टैक्सी मेरे सामने आखडी हुई. मैंने ड्राइवर से पूछा, क्या आप मुझे राजनगर ले चलेंगे? ड्राइवर ने एक मुसकान दी और बोला, हाँ, बैठिये. मैंने पीछे की सीट पर बैठते ही अपनी सीट बेल्ट बांधी. टैक्सी धीरे-धीरे चल पड़ी. शहर की लाइटें धीरे-धीरे पी मैंने ड्राइवर से पूछा. उसने बिना मेरी तरफ देखे ही जवाब दिया. मेरा नाम रमेश है. मैंने कुछ देर तक खामोशी बनाए रखी, लेकिन कुछ देर बाद मेरी नजर टैक्सी के अंदर लगी, एक पुरानी फोटो पर पड़ी. फोटो में एक परिवार था, पती, पत्नी और एक छोटा बच्चा. ये आपका परिवार है? मैंने उटसुकता से पूछा. ड्राइवर ने हलकी सी मुस्कान के साथ कहा, हाँ, था. था? क्या मतलब? मैंने चौँक कर पूछा. ड्राइवर ने एक लंबी सांस ली और बोला, कुछ साल पहले एक हादसे मे मेरी पत्नी और बच्चा दोनों गुजर गए. तभी से मैं अकेला हूँ. मैंने एक ठंडी सांस ली और उसके दर्द को समझने की कोशिश की. कुछ देर बाद टैक्सी एक सुनसान जंगल के पास से गुजरने लगी. जंगल की स्याह पर छाईयां और अजीब-जीब आवा क्या यहां सुरक्षित है? ड्राइवर ने बिना जवाब दिये टैक्सी का दर्वाजा खोला और बाहर चला गया. मैं टैक्सी के अंदर बैठा-बैठा ही इंतजार करने लगा. बाहर घुप अंधेरा था और सिर्फ जंगल की आवाजें सुनाई दे रही थी. कुछ मिनटो बाद ड्राइवर वापस आया और बोला, मुझे थोड़ा वक्त लगेगा. आप चाहें तो बाहर आकर थोड़ा चल सकते हैं. मैंने अन्मने मन से टैक्सी का दर्वाजा खोला और बाहर आ गया. जैसे ही मैंने कदम बाहर रखा, एक अजीब सी ठंडक ने मुझे घेर लिया मैं धीरे धीरे सडक के किनारे पर चलने लगा. तब ही मेरी नजर एक पुराने मकान के खंड़हर पर पड़ी. मकान के अंदर से कुछ हलचल सी महसूस हुई. मेरा दिल जोरों से धड़कने लगा, लेकिन उत्सुकता ने मुझे उस खंड़हर के पास जाने पर मजबूर कर दिया. जैसे ही मैं मकान के करीब पहुचा, एक साया सा नजर आया. मैंने जोर से चिलाया, कौन है वहाँ? साया धीरे धीरे मेरी तरफ बढ़ने लगा. डर के मारे मेरे पैरों ने चलना बंद कर दिया. अचानक वह साया पूरी तरह से प्रकट हो गया. वह कोई और नहीं, बलकि ड्राइवर रमेश था, लेकिन उसकी आँखों में अब एक अजीब सी चमक थी. यह क्या है? मैंने घबरा कर पूछा. रमेश ने एक खौफनाग हंसी के साथ कहा, तुम्हें यहाँ लाना मेरा मकसद था. तुम ही मेरे परिवार की मौत के जिम्मेदार हो. मैंने चौ हाथसा मेरी गाड़ी के ब्रेक फेल होने के कारण हुआ था. मुझे उस हाथसे का बिलकुल भी याद नहीं था. लेकिन रमेश की बातें सच लग रही थी. मैंने कभी जान बूच कर ऐसा नहीं किया. मैंने रुवांसे स्वर में कहा. रमेश ने एक ठंडी मुस्कान के साथ कहा. अब तुम्हें भी उसी दर्द का अहसास होगा. वह मेरे करीब आने लगा. मैं डर के मारे पीछे हटने लगा. तब ही अचानक एक तेज रोशनी से मेरी आखें चौंधिया गई. एक दूसरी गाड़ी वहां आकर रुख गई और उसमें से एक पुलिस वाला बाहर नि गया. आप ठीक हैं? उसने पूछा. मैंने हां में सिर हिलाया और कहा. हाँ, धन्यवाद. वहां आदमी मुझे मारने वाला था. पुलिस वाले ने चौंक कर पूछा. कौन आदमी? मैंने रमेश की ओर इशारा किया. लेकिन वहां कोई नहीं था. सिर्फ जंगल की अंधेरी रात और सन्नाटा. पुलिस वाले ने मुझे टैक्सी में बिठाया और मुझे घर तक छोड़ दिया. उस रात के बाद मैंने कभी देर रात तक काम नहीं किया और नहीं कभी उस रास्ते पर गया. वह रात मेरे लिए एक डरावना सपना बनकर रह गई. जिसे मैं कभी नहीं